ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
पाँच साल में जो वैकेंसी निकली होती तो हमारा कहीं सिलेक्शन हो गया होता।
हम्म हम्म
जो वैकेंसियाँ निकलती थी उसमें भी घोटाला हो गया है। अभी उनहत्तर हज़ार में घोटाला हुआ है, अड़सठ हज़ार में घोटाला हुआ है।
हम्म हम्म
तो सारे सिस्टम सारे लोग जाग इस समय जागरूक हो गए हैं।
हम्म। खुश नहीं है सरकार से।
कुछ नहीं हम खेती करते हैं खेती में बछड़ा छोड़वाते हैं सब सत्यानाश करें रात दिन भर।
खुला जानवर जो खुला पशु।
हाँ।
CCA चुनावी चर्चा में आपका स्वागत है। हम ये अभी हम आज़मगढ़ ज़िले में हैं, आज़मगढ़ ज़िले की सगड़ी सीट में, और सगड़ी सीट का ये पहाड़पुर गांव है। पहाड़पुर गांव में मुख्य रूप से कुर्मी समाज के लोग रहते हैं। आज़मगढ़ अक्सर कई सालों से माना जाता है कि ये समाजवादी पार्टी का कहीं ना कहीं गढ़ है। आज़मगढ़, मऊ, वो गाज़ीपुर, क्या वही जो एक गढ़ जो एक पकड़ रही थी, क्या इस बार भी रिपीट होगी? पहाड़पुर गांव की कुछ महिलाएं हमारे साथ हैं, आइए इनसे बात करते हैं। नमस्ते दीदी, आ, ये बताइए चुनाव आ रहा है, आप लोग अभी कहाँ किसके साथ जाने की सोच रहे हैं?
सपा।
सपा में?
सपा में।
सपा में क्यों?
अपने भविष्य के लिए।
अच्छा, तो पिछली बार कहाँ गए थे?
हाँ। बीजेपी में।
आप बोल रहे हैं सपा में भविष्य के लिए जा रहे हैं, तो बीजेपी में भविष्य नहीं बना कुछ?
नहीं बना।
क्यों नहीं बना?
बेरोजगारी बढ़ गई, महँगाई बढ़ गई।
अच्छा, हम्म।
हाँ।
लेकिन मोदी जी कहते हैं हम तो महिलाओं को सिलेंडर दे दिए घर पे, महिलाएं अब चूल्हे से, मतलब लकड़ मिट्टी के चूल्हे से सिलेंडर पर आ गई।
देते कहाँ हैं, वो तो लेते हैं।
हम्म।
सब खरीद खरीद लिहले है।
क्या दीदी?
वो लेते कहाँ हैं?
मोदी दिहले कहाँ हमें?
हम्म।
मोदी कहाँ दिहले हमें? हमके तो खरीद के लिहले हैं जा।
खरीद के लिए थे आप।
हाँ।
सब्सिडी मिल नहीं रही आपको सिलेंडर की? गैस भरवाने की सब्सिडी नहीं मिल रही अभी?
नहीं।
नहीं।
तो खुद ही भरवाए भरवाना पड़ता।
हमन के भरवा के ले आइल।
हाँ।
घर में क्या आप लोग की खेती है या क्या है?
खेती है।
खेती है।
हाँ।
तो आप लोग के घर में क्या मतलब कुछ आय, मोदी जी कहा था कि हम दुगनी कर देंगे किसानों की आय, कुछ आप लोगों के लिए दुगनी हुई है?
कुछ भी नहीं हुआ है।
कुछ तो नहीं।
फसल की बर्बादी हो रही है।
कैसे? आवारा पशु की वजह, खुला पशु की वजह से?
हाँ हाँ।
हाँ, बहुत दिक्कत हो रही है उससे, क्योंकि वो तो सब लोग बात कर रहे हैं कि फसल की बहुत बर्बादी हो रही है। अच्छा ये बताइए, आप लोग अभी अमित शाह जी बोले कि सुरक्षा औरतों की बहुत बढ़ गई है यूपी में योगी की वजह से। वो तो बोले कि स्कूटी पर रात को औरत लड़की गहने पहन के भी निकल जाए तो सुरक्षित हो गई, योगी जी की वजह से वो कहते हैं सुरक्षा बहुत बढ़ गई है। ऐसा आप औरतों को नहीं लगता है?
नहीं।
क्यों?
अभी तो कहीं अकेले तो रेप हो जा रहा है, कहीं हर चीज़ हो रहा है उसी तरह पहले ही जैसा।
हम्म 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 कोई सुरक्षा नहीं है।
हाँ, कोई सुरक्षा नहीं है, कोई नहीं है।
तो ये बताइए कि जैसे गांव में इतनी सारे आप कह रहे हैं खुला पशुओं का प्रॉब्लम है, ये है महिलाओं के लिए सुरक्षा, लेकिन ये जो महंगाई लोग कह रहे हैं बड़ी है, सरसों का तेल भी मेरे ख्याल से दो सौ रुपये है ना, तो थोड़ा बताइए घर का जो बजट होता है, जो रसोई का बजट होता है, उसमें कितनी दिक्कतें आ रही हैं, बताइए थोड़ा।
बढ़ गया है, बहुत दिक्कत है।
हर चीज़ महँगाई हो गई है। जो घर में हो रही फ़सल उसकी सस्ताई हो गई है।
हम्म
जो बाज़ार से हम लोग ले रहे हैं उसकी महँगाई हो गई है। तो कहाँ से वो होगा?
हम्म हम्म हम्म
दोनों में अगर घर की जो फ़सल है, हम लोगों की फ़सल है, वो भी अच्छी दाम उचित दाम में मिले और जो सस्ता वो मार्केट वाला, तब तो बराबर लेवल आएगा।
हम्म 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 हम्म।
दोनों में ऊपर नीचे की वो है।
लेकिन जो फ़सल बेच रहे हो वो सस्ती हो गई और जो
सस्ती हाँ जो मार्केट वाला है वो महँगा चीज़ हो गया है।
हम्म हम्म।
इससे बजट में बहुत अंतर आ रहा है।
प्रत्याशी जो हैं सपा से पटेल समाज के, कुर्मी समाज के ही हैं। आप लोग क्या प्रत्याशी देखकर वोट कर रहे हैं, बिरादरी के हैं, या फिर आप वो देखकर वोट कर रहे हैं कि पार्टी देखकर वोट कर रहे हैं और काम देखकर?
काम देख कर काम देख नहीं, बिरादरी नहीं।
काम देख बिरादरी नहीं देख। तो अगर मतलब मान लीजिए सपा नहीं देता कुर्मी समाज के कैंडिडेट, फिर
तभी हम लोग देते अखिलेश को ही।
जब लॉकडाउन लगा तो बच्चों की पढ़ाई पर कितना असर पड़ा?
बहुत असर हुआ है।
हम्म
एक बच्चे घर पर हैं, हम लोग मांगे स्कूल में पढ़ा कर फिर जाकर गाँव के स्कूल में पढ़ा रहे हैं।
हम्म हम्म।
सब बर्बाद हुआ।
सब बर्बाद हुआ।
हाँ दो साल का एकदम हमारा खुद हम बी एड करके घर में बैठे चूल्हा चौका कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
वो भी गया।
अच्छा, आप पहले पढ़ाते थे?
हाँ पढ़ाते थे।
तो आपका नौकरी क्या क्या हुआ, खत्म?
नहीं बी एड किए हैं वो टेट भी निकाले, सुपर टेट नहीं निकला।
हम्म। अच्छा, बी एड टेट का तो दिक्कत भी इस बार बहुत हुआ है।
हाँ हाँ।
हम्म
पाँच साल में जो वैकेंसी निकली होती तो हमारा कहीं सिलेक्शन हो गया होता।
हम्म। चलिए, तो पाँच साल में अब आपको लगता है कि योगी जी की किस काम से आप बिल्कुल खुश हैं? किसी के किसी काम से खुश हैं आप?
कुछ भी नहीं।
कुछ भी नहीं। और तो क्या इस बार गांव में कितने लोग आपके हिसाब से, महिलाएं भी मर्द भी उधर जाएंगे?
लगभग में तो बीस परसेंट होगा ना तो दस ही परसेंट होगा बीजेपी में और बाकी सब सपा में।
बाकी सब सब तो आपका नाम?
राकेश पटेल।
राकेश जी, अभी चुनाव आ रहा है, घाघरा में आसपास के यहाँ पर लोग कहाँ जाने की सोच रहे हैं?
हमारे गांव में तो लगभग सत्तर परसेंट साइकिल है कि हम लोग ओबीसी से हैं और यह जो है सरकार जो है कि हम लोगों का आरक्षण छीन रही है,
जी जी। हम्म हम्म हम्म
तो मेन मुद्दा आरक्षण का हम लोगों का है।
हम्म हम्म। तो आप ये कह रहे हैं आरक्षण छिन रहा है, दस प्रतिशत, बल्कि कहीं ना कहीं सवर्ण आरक्षण की भी घोषणा हुई है इस सरकार में।
हाँ हाँ।
आप लोगों को क्या ये डर है कि कहीं ना कहीं आरक्षण, और आरक्षण कैसे छिन रहा है मतलब?
अरे आरक्षण मान लीजिए दस परसेंट सामान्य को दे दी, पहले तो नहीं ना था, आज तक जितनी सरकारें आई वो तो नहीं दी,
हम्म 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 हम्म।
और ये दस परसेंट <coughs> हम लोगों को काट करके दे दी।
तो कुर्मी समाज पिछली बार ज़्यादा तो हम देखे थे भाजपा में इधर वोट की।
हाँ, भाजपा में थी, लेकिन यह नहीं जानती थी कि हमारा आरक्षण काट करके दे दिया जाएगा, क्योंकि हम लोग किसान भी हैं।
हाँ। हम्म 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 हम्म
हम लोगों का गन्ना पाँच साल सरकार जोगी की थी, पाँच साल में चार साल में एक रुपया नहीं बढ़ाए गन्ने का मूल्य, अंत में पच्चीस रुपये जब चुनाव आ गया तो पच्चीस रुपया बढ़ा दिए।
हम्म हम्म हम्म। अंत में पच्चीस रुपया बढ़ाए। हम्म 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 हम्म
क्या मतलब इसका है कि कि चार साल हाँ हम लोग डाई पोटास यूरिया जोताई नहीं दे रहे हैं, फ्री का बो रहे हैं, हैं?
हम्म हम्म हम्म
और चुनाव आ गया तो पच्चीस रुपये आप बढ़ा दिए।
हम्म। आप किसान भी हैं, टीचर के साथ साथ आपकी ज़मीन है।
हाँ हाँ।
वो बोल रहे थे कि हम किसानों की आय दुगनी करेंगे,
<coughs> कैसे दोगुनी हुई बताइए?
लेकिन सम्मान योजना जो मिल रही है किसान।
सम्मान योजना, सम्मान योजना महँगाई कहाँ गई?
हम्म हम्म हम्म
टैक्स हम भर रहे हैं और वही टैक्स लौटा रहे हैं तो क्या है बताइए?
हम्म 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 हम्म।
सम्मान योजना माने क्या है कि दस रुपये का सामान बीस रुपये में हम खरीद रहे हैं।
सोनू जी एक चीज़ बताइए, आप तो नौजवान हैं, ठीक है, नाट घाट है, कितना पढ़े हैं आप?
जी। बीए।
बीए किए हैं। तो इन पाँच सालों में कितना नौकरी निकला है? आप लोग खुश हैं जो रोज़गार में?
नहीं, हम इस सरकार से खुश नहीं हैं, क्योंकि पाँच साल से जितने भी वैकेंसियाँ एक तो निकली भी नहीं है और जो पुरानी वैकेंसियाँ थी उससे भी ताला लगा दिया गया।
अच्छा। हम्म हम्म
तो इसलिए हम लोग इस सरकार से बहुत नाराज़ हैं और इस सरकार से हमका कुछ भला होने वाला नहीं है।
हम्म हम्म
जैसे कि आबकारी सिपाही की वैकेंसी 2016 की थी, अखिलेश भैया जो निकाले थे, उसमें मेरा भी चयन हुआ है और अभी तक उसका रिजल्ट घोषित नहीं हुआ।
हम्म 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 हम्म।
बताइए, छः साल बीत गए, उसका रिजल्ट नहीं घोषित हुआ। हम लोग डिग्री लेकर क्या करेंगे, पकौड़ा तलेंगे?
तो वो तो बोले थे मोदी जी कि अब रोज़गार के लिए लोग पकौड़ा तल रहे हैं।
हाँ, तो ऐसी सरकार हम लोग को नहीं चाहिए।
क्या आपको लगा है, एक ठाकुर मुख्यमंत्री बने थे इस बार, है ना, योगी जी,
जी।
हाँ हाँ हाँ।
योगी आदित्यनाथ।
क्या आपको लगा है कि पिछड़े दलितों के साथ, आप लोग खुद पिछड़े समाज से, अन्य पिछड़े वर्ग में आते हैं, कुर्मी समाज से हैं, क्या आपको लगा है कि किसी एक इस तरह का शोषण हुआ है, कुछ भेदभाव हुआ है?
बहुत भेदभाव हुआ है, आरक्षण हम लोग का खा गए हैं वो।
हम्म हम्म हम्म
जो वैकेंसियाँ निकलती थी उसमें भी घोटाला हो गया है। अभी उनहत्तर हज़ार में घोटाला हुआ है, अड़सठ हज़ार में घोटाला हुआ है।
हम्म हम्म
तो सारे सिस्टम, सारे लोग जाग इस समय जागरूक हो गए हैं कि सरकार को उखाड़ फेंकनी है।
हम्म हम्म हम्म।
और रह गई बात सरकार बनाने की, तो इस बार सारे लोग, सारे नौजवान एकजुट हो गए हैं समाजवादी पार्टी की सरकार बनाने के लिए, किसी भी जात का हो।
वो किसी भी जाति का हो, लेकिन नौजवान बहुत सारा भाजपा में गया था, किसी भी जाति का हो, तभी मतलब 312 सीटें लाए थे।
हम लोग खुद गए थे पिछली बार भाजपा में।
हाँ जी, आप पिछली बार भाजपा गए, क्या सोच के गए थे आप?
हाँ भाजपा में गए थे। हम लोग का भविष्य उज्ज्वल होगा।
अच्छा, ये सोच कर गए थे, नहीं हुआ लेकिन भविष्य उज्जवल।
हाँ हाँ ये सोचे नहीं हुआ।
महिलाओं के लिए कैसी रही है ये सरकार?
ठीक नहीं है नहीं।
नहीं है ठीक, नहीं है ठीक।
अरे महिलाओं के लिए क्या रहेगी सरकार बताइए? जी जिस जिस गैस का दाम पाँच सौ रुपये है, हैं और पाँच सौ रुपये हम लोग खरीदे थे और उस पर डेढ़ सौ पौने दो सौ रुपये आती थी सब्सिडी।
हम्म।
आज उस सिलेंडर का दाम एक हज़ार रुपया हो रहा है, हो गया है, और सब्सिडी के नाम पर जीरो है।
योगी जी बोल रहे हैं कि कोर्ट का आदेश आया, कोर्ट का आदेश आया कि अयोध्या में राम मंदिर बनेगा।
राम मंदिर में खुदा पहले ही घोटाला हो हो चुका, पहले ही घोटाला हो चुका।
हम्म हम्म
राम मंदिर बनवा देने से बताइए हम लोग का विकास हो जाएगा?
बताइए,
हम्म।
मन, मंदिर बनवा देने से हमका कोई विकास नहीं होने वाला है।
इधर आओ ना दीदी, इधर आओ। हम्म
विश्वविद्यालय बनवाएं, मेडिकल कॉलेज बनवाएं, अस्पताल बनवाएं, ये सारी सुविधा हम लोग को चाहिए ना गरीब आदमी को।
हम्म हम्म। तो आपको
मंदिर भोजन नहीं ना देगा किसी को,
ये बताइए कि एक बेरोजगार को क्या
हम्म
मंदिर भोजन देगा।
चाहिए?
हम्म
कि उद, कि उद्योग लगाने से स्कूल खुलवाने से अस्पताल खुलवाने से तब ना नागरिकों को
अस्पताल।
माँ बाप हम लोग माँ बाप हम लोग को पढ़ा रहे हैं
सुविधा मिलेगी। हाँ?
हम्म।
इतने सारे पैसे लगा के M A B A TET सारे लड़के कर रहे हैं इंजीनियर कर क्लास कर रहे हैं सब कुछ। बताइए हम लोग इस डिग्री लेकर क्या करेंगे जब कोई वैकेंसी नहीं आएगी।
क्या नाम आपका?
फूलचंद सिंह पटेल।
फूलचंद सिंह पटेल। क्या करते हैं चाचा?
जी। किसानी काम करता है।
किसानी का काम करते हैं।
जी हाँ।
सरकार कैसी रही है किसानों के लिए?
ये तो बड़ी मध्यम सरकार थी।
अच्छा।
जो भी जो आए सामने लग रही है ये सरकार वह सबसे अच्छी है।
हम्म। कौन सी वाली?
ये जो ये चीन सिंह घूम रहे हैं।
अच्छा अच्छा। H N Singh Samajwadi party वाले जो
Samajwadi party.
हाँ।
हैं। हाँ वो आपको ज़्यादा अच्छी लग रही है। ठीक है पिछली बार कहाँ गए थे चाचा? पिछली बार वोट कहाँ डाले थे? बटन कहाँ दबाए थे?
तबन भोग रहे हैं।
तब बन भोग रहे हैं बीजेपी को दे करके।
अच्छा बीजेपी को दिए थे आप पिछली बार।
जी हाँ।
अच्छा अब भोग रहे हैं उसको। खुश नहीं है सरकार से।
कुछ नहीं हम खेती करते हैं खेती में बछड़ा छोड़वाते हैं सब सत्यानाश करें रात दिन भर।
खुला जानवर जो खुला पशु।
हाँ हाँ हाँ।
तो अब बताइए लेकिन खुला पशु ये तो कहते हैं कि गाय सुरक्षित हो गई। वो पहले बोलते थे कि सपा के राज में तो गौ कशी होती थी अब तो गाय सुरक्षित हो गई बोल रहे हैं।
गौ कसे होगी नहीं तो क्या होगा?
हम्म।
हम कह रहे हैं जब <clears throat> कोई चीज़ अधिक हो जाता है
हम्म हम्म। तो नियंत्रण बनाना ज़रूरी।
नियंत्रण उसको बनाना है।
हम्म।
नियंत्रण बनाना है तो नियंत्रण ऐसा ना बनाया जाए कि, कि किसानों का अहित हो।
दिल्ली में एक बहुत बड़ा किसान आंदोलन हुआ था आपको पता होगा है ना? तो उसमें उसका पूर्वांचल तक हम जो दूर से हमको दिल्ली वहाँ से लगता था कि शायद पूर्वांचल में इतना असर नहीं हुआ। ऐसा है क्या? पूर्वांचल में क्या असर?
अरे ये एकदम होगा।
बहुत सारा असर है पूर्वांचल में।
हाँ हाँ हम लोग हम लोग भी किसाना हैं तो क्यों नहीं होगा?
हाँ। हम्म।
क्यों नहीं होगा उसका असर?
आपने उस आंदोलन का समर्थन किया था?
एकदम पूरा भरपूर समर्थन है।
एकदम।
हम्म।
मैं इसी सरकार से हम लोग बहुत नाराज़ हैं, हम निंदा करते हैं सरकार का, घोर निंदा।
बिल्कुल। आप लोग लेकिन आप दिल्ली जा पाए थे उस सर, उसके
भाई दिल्ली सभी लोग आंदोलन में नहीं जा पाते हैं हैं?
जा पाते ठीक है। लेकिन यहाँ आप समर्थन में थे।
हाँ यहाँ तो हम एकदम सौ परसेंट हम लोग समर्थन में थे।
यहाँ हम लोग समर्थन में थे।
वायदा ये किया था कि गन्ना का भुगतान जो है वो मिल से चौदह दिन में करवाएगी योगी सर।
हाँ। कुछ नहीं चौदह साल भर हो चुका अभी भुगतान नहीं हुआ है।
पर्ची तक नहीं मिल रही है लोगों को।
हाँ।
पर्ची भी नहीं मिली अभी तक।
पर्ची तक भी नहीं मिल रही थी लोगों को गन्ना ले जाने के लिए, पैसा भी नहीं मिल रहा है।
साल साल भर हो जाता है। अगले साल दो गन्ना फिर अगले साल सत्र में जब चालू होगी तो भुगतान होता है।
हम्म हम्म
हैं बताइए। सरकार अपना सौ रुपये देगी तो ब्याज लेगी।
हम्म।
हमारा हमारा दस बीस पचास हज़ार लाख रुपए लेकर के साल भर खाती है। वो भी समय से नहीं मिलता ब्याज क्या क्या देगी?
दीदी आप बताइए जब गन्ने का पेमेंट समय पर नहीं आता है तो घर में कितनी दिक्कतें होती है?
बहुत दिक्कत आती है।
जैसे बताइए।
पढ़ाई बच्चों को पढ़ाई लिखाई में समय से फीस नहीं जमा पाती उनका यूनिफार्म नहीं हो पाता कापी किताब नहीं हो पाती है घर खर्चा नहीं चलता है।
हम्म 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 हाँ हाँ हम्म।
हाँ।
ठीक है, हम अभी पहाड़पुर गांव में थे और यहाँ की कुर्मी समाज के कुछ लोगों से बात हुई। ज़्यादातर लोग और आसपास के गांव के भी लोग थे, महिलाओं से भी, मर्दों से। और ये एक चीज़ देखने को मिल रही है कि कहीं ना कहीं जहां 80 बनाम 20 का नारा लगा था, लेकिन बहुत सारे क्षेत्रों में पूर्वांचल में पचासी बनाम पंद्रह का नारा ज़्यादा मजबूत हो रहा है। लोगों को लग रहा है आरक्षण ख़त्म हो रहा है, महंगाई है, बेरोज़गारी है, इन सारी चीज़ों से लोगों की नाराज़गी सरकार से दिख रही थी। बहुत बहुत धन्यवाद। CCA के साथ आप लोग बने रहें।